कहानी की शुरुवात में एक बेहत ही खुबसूरत लड़की को दिखाया जाता है जो बेर के नीचे बैटे हुई थी उस लड़की का नाम बाई जिंग है और उसका दोस जियो भी मार है इसलिए वो उसके लिए दवाई लेने जंगल आई हुई थी वो जड़ी बोटी के पत् पर भी होश पड़ी हुई है लेकिन उसके साथ एक लड़का भी है उस लड़के का नाम लियू लॉंग है और उसी ने बाई जिंग की जान बचाई है वो दिखने में बहुत हैंसम और ताकतवर भी लग रहा था इसके कुछ देर के बाद बाई जिंग होश में आती है वैं कर लिू लॉंग अपने असले रूप में आ जाता है और फिर पता चलता है कि असल में वही वाइट पान पानी के बुलुलय में केद कर लेता है और असल में लियू लॉंग स्नेक गॉड है जो चैंग बाई माउंटन में हजारों सालों से ट्रेनिंग कर रहा है इसके बाद बाई जिंग उसे बुलबुले से निकालने के लिए कहती है इसलिए वो उसे बोट पर उतार देता है फिर बाई जिंग उससे पूछती है कि तुम मुझसे क्या चाहते हो जिस बल्ली उलॉंग कहता है कि तुम मेरी ट्रेनिंग में मदद करोगी क्योंकि मैं तुम्हारे पेट के अंदर एक फ्लावर प्लांट करने वाला हूँ इसलिए तुम जितना अच्छा काम करोगी उतना ज्यादा ये फ्लावर भी ग्रो होगा और फिर ये फ्लावर जब पूरी तरह से ग्रो हो जाएगा तब उसके साथ इसका डार्क औरा खतम हो जाएगा और मुझे उस चीज से डीमन को खत्म करने में मदद मिलेगी इसके बाद वो बाई जिंग का हैंट प्रिंट एग्रीमन पर ले लेता है ताकि बाद में वो अपने बात से मना नहीं कर सके फिर हम देखते हैं कि बाई जिंग लिव लॉंग से दूर भाग जाती है और तभी कोई उसके उपर हमला कर देता है लेकिन अब उसे बचाने के लिए उसका दोस्त जियू यहां आ जाता है फिर भीवे गुंटे बहुत सारे थे इसलिए जियू उनको अकेले नहीं समाल पाता और उनमें से एक बाई जिंग को उठा कर भागना शुरू कर देता है लेकिन इसी वक्त लियू लॉंग आकर उसे बचा लेता है फिर भाई जिंग जियू को बताती है कि यही वो वाइट स्नेक है जिसने मुझे पकड़ा हुआ था जिसके बाद जियू लियू लॉंग को देखकर अपना सर चुका लेता है अगले सीन में हम देखते हैं कि बाई जिंग जियू के जखमों पर मरहम लगा रही थी तब ही उसे सभा में बुलाया जाता है यहां मास्टर स्विंग बाई जिंग से कहती है कि तुमने डीमन के साथ अक्रीमेंट करके हमारा रूल तोर दिया है यह सुनकर बाई जिंग कहती है कि मैंने अपने पूरी कोशिश की थी लेकिन वो मुझसे बहुत ज्यादा ताकतवर था इसलिए उसने जबरतस्ती मुझसे अग्रीमेंट करवा लिया इस पर मास्टर स्विंग बागी सब को बाहर जाने को कहती है और बाई जिंग को समझाती है कि तुम इन लोगों से दूर रहना नहीं तो यह तुम्हारी फैमिली को पर बात कर देंगे यह सुनकर बाई जिंग उसकी बात मान जाती है और कहती है कि मैं सरूर कोई ना कोई रास्ता निकाल लूंगी जिससे इस एक्वीमिन को तोड़ा जा सके लेकिन यह सब बाते लूंग भी अपने सनेक का रूप लेकर सुन रहा था फिर हम देखते हैं कि बाई जिंग एक लड़की को दवाई दे रही थी क्योंकि असल में वो वहाँ के डॉक्टर होती है इसलिए वो अपने पेशिंट को ट्रीटमेंट दे रही थी लेकिन तभी उस लड़की को वाईट सनेक पकर लिता है जो उस लड़की को तो दिख रहा था लेकिन उसके अलावा वो किसी को भी नजर नहीं आ रहा था फिर बाईजिंग के डाटने पर वाईट सनेक उसे छोड़ देता है जिसके बाद वो समझ जाती है कि ये लियू लॉंग है इसलिए वो उससे मिलने के लिए क्लीनिक से बाहा निकलती है बाईजिंग उससे कहती है कि मेरा तुम से कोई लेना देना नहीं है इसलिए तुम मेरे साथ किया हुव अग्रीमेंट कैंसल कर दो लेकिन लियू लॉंग कहता है कि ये अग्रीमेंट कोई बच्चों का खेल नहीं जो कैंसल कर दिया जाए इतना कहने के बाद वो कायब हो जाता है और इस बात से बाइजिंग बहुत अदास हो गई थी इसलिए रात में भी वो लियू लॉंग से अग्रीमेंट टोरने के बारे में सोच रही होती है लेकिन बहुत सोचने के बाद भी उसे समझ नहीं आ रहा था कि इस अग्रीमेंट को कैसे तोड़ा जाए तभी अचानक से उसे अपने रूम के बाहर किसी के करहाने की आवाज सुनाई देती है फिर पता चलता है कि वो तो जियू है और उसकी बीमारी बरती ही जा रही है लेकिन वो बाइजिंग के गेट खोलने के पहले वहां से अपने रूम में वापस चला जाता है मगर तभी लियू लॉंग जियू के रूम में आता है वो उससे कहता है कि तुम बहुत जल्द मरने वाले हो लेकिन तुम इस तभाई को रोकने के लिए जेड तालाब भी नहीं गए हो इस पर जियू कहता है कि मैं जल्द ही जाऊंगा लेकिन अगर तुम्हारी वज़े से बाई जियू को कुछ भी हुआ तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा इसके बाद लियू लॉंग उसके रूम से बाहर निकलता है और देखता है कि बाई जियू को खोशते हुए उसके सामने खरी है ये देख वो उसका हाथ पकरता है जिस पर बाई जिंक कहती है कि मेरा हाथ चोड़ो लेकिन लियू लॉंग कहता है कि तुम मुझसे अपना हाथ नहीं छोड़ा सकती तो डीमन से कैसे लड़ोगी तब ही अचानक से बाई जिंक के हाथ में आग चलने लगता है ये देख लियो लॉंग हैरान होता है कि ये जादूई आग इतने देर तक इसके हाथ में कैसे चल सकती है इसलिए वो उससे कहता है कि कल से तुम्हारी ट्रेइनिंग शुरू होगी और ट्रेइनिंग के बाद ही तुम मेरे साथ डीमन को मार सकती हो फिर हम देखते हैं कि बाई जिंग ने लियू लॉंग के खाने में जहर मिलाया होता है लेकिन इसके बारे में उसे पहले से ही पता चल गया था इसलिए वो कहता है कि तुम्हें लगता है ये करने से मैं अग्रीमेंट कैंसल कर दूँगा लेकिन ये सब तुम्हारी गलक वहमी है तभी अचानक से बाई जिंग के पेच में दर्ध होने लगता है जिसके बाद लियू लॉंग कहता है कि मैं तुम्हें एक बात बताना भूल गया था इसलिए जब भी तुम एग्रीमेंट कैंसल करने की कोशिश करोगी तो तुम्हारे पेच में ऐसे हिदाध होगा तभी एक लड़की जो पाइप डीमन होती है वो भी जिंग को अपने साथ ले जाने की कोशिश करती है ये देख लियू लॉंग उसको पाइप डीमन की चंगुल से बचा लेता है और वो लड़की भी लियू लॉंग से बचकर भागने में काम्याब हो जाती है अगले सुबह एक आदमी मास्टर शोई के पास आता है और कहता है कि मैं वैंग पैमली का लीडर वैंग जिगमो हूँ मेरी वाइव को अजीब बिमारी हो गई है इसलिए आप हमारे साथ उनका इलाज करने चलें ये सुनकर बाई जिंग कहती है मैं इनके साथ जाओंगी फिर बाई जिंग और ल्यू लॉंग उडन खटोले पर बैटकर उसके घर पहुँच जाते हैं जो कि वैंग की वाइव है और दिन भर गाना गात रहती है गेट के होल से पेशन को देखते हैं तभी वो ल्यू लॉंग पर हमला कर देती है लेकिन ल्यू लॉंग के एक धके से उसके अंदर का पाईप डीमन बाहर निकल जाता है अगले सीन में हम देखते हैं कि बाई जिंग मेकप करके डांस कर रही है तभी पाईप डीमन उसे दुबारा ले जाने की कोशिश करती है इसी के साथ डीमन अपना म्यूजिकल इंस्टूमेंट बजा कर लियू लॉंग पर हमला करती है इसलिए उसी हमले को रिवर्स करने के लिए लियू लॉंग फ्लूर बचाता है लेकिन अब पाईप डीमन हर जगे स्मोक फिला देती है और बाईजिंग को अपने साथ लेकर चले जाती है फिर हम देखते हैं कि वहाँ सभी लोग किसी डेद बॉडी को दफनाने के लिए ले जा रहे थे ये दे लियू लॉंग कफन को खोलने के लिए कहता है अब इसकी वज़े से उन लोगों का असली रूप सामने आता है जो असल में डीमन होते हैं और लियू लॉंग को देख भाग जाते हैं फिर ताबूत में से लिन क्विंदै नाम की लगी निकलती है वो लियू लॉंग पर अपनी तलवार से हमला करने की कोशिश करती है इसलिए लियू लॉंग उसके तलवार से उसे मारने वाला होता है तभी इसी वक्त वांग बीच में आ जाता है और तलवार उसके पेट को चीर देती है इसी बीच मौका पाकर लिन कुएंडाई भाग जाती है फिर बाई जिंग को बचाने लियू लॉंग पाइप डीमन के पीछे जाता है बाई जिंग पाइप डीमन से पूछती है कि तुम मेरे पीछे क्यों पड़ी हुई हो जिस पर वो कहती है कि तुमारे पास एक ऐसी चीज है जो मुझे चाहिए तब ही लियू लॉंग भी वहाँ आ जाता है वो बाई जिंग से फाइर अटाक करने के लिए कहता है और उसके फाइर से पाइप डीमन गायब हो जाती है अब इन दोनों को लग रहा था कि वे बच गए हैं लेकिन असल में ऐसा नहीं होता और पाइप डीमन दोनों को हिपनोटाइस कर देती है इसके बाद वो बाई जिंग को एक खंजर देती है और उससे कहती है कि अगर तुम लिव लॉंग से अग्रीमन कैंसल करना चाहती हो तब इसके लिए तुम्हें उसको मानना होगा अब उसकी बात सुनकर वो उसे मानने वाली होती है लेकिन तभी उसे होश आ जाता है और वो पाइब डीमन के उपर ही खंजर से हमला कर देती है जिसके बाद पाइब डीमन वहाँ से भाग जाती है अब लिव लॉंग सोचने लगता है कि मौका मिलने पर भी उसने मुझे क्यों नहीं मारा फिर हम देखते हैं कि दोनों के बीच नस्दी क्या बढ़ने लगती है इधर पाइब डीमन अपने चीफ के पास आ गई थी लेकिन उसकी चीफ बहुत कुस्से में होती है इसलिए वो उससे एक और चांस मांगती है वही दूसरी और बाइजिंग अपने सपने में देखती है कि वो बांबू फॉरेस्ट में भाग रही है और कई लोग आवास दे रहे हैं कि लीजिया विलिज में माउंटिन गॉर्ड की पूजा करू अब जियो को एहसास हो गया था कि बाइजिंग कोई मुसीबत में है इसलिए वो फिर से अपने घर आता है वो बाइजिंग को एक हैरपिन देता है लेकिन वो उसकी बात नहीं समझ पाती और कहती है कि ये हैरपिन तुम अपने वाइफ को देना फिर वो उसे अपने सपने के बारे में बताती है जिसके बाद वो सबका ट्रीटमेंट करने के लिए लिजिया विलज जाते हैं वहाँ पर उन्हें सबके चेहरे पर बीमारी देख रही थी लेकिन अंदर से सब कुछ ठीक था फिर हम देखते हैं कि जिव बाई जिंग को ट्रेनिंग करते हुए देख रहा होता है और सोचने लगता है कि तुम मुझे क्यों नहीं चाहती हूँ अगले दिन एक बच्चा उनके पास आता है और कहता है कि मेरे भाई को बचा लो क्योंकि उसके अंदर एक डीमन गुज गया है फिर वो कहता है कि मुझे एक दुलन चाहिए और हम दुलन कहां से लाएं इसकी बाद सुनकर बाई जिंग ये रिस्क लेने के लिए तयार हो जाती है इसलिए वो दुलन का ड्रेस बहन कर उस डीमन के पास जाती है वहाँ पर डीमन उसे शराब पिला कर भी होश कर देता है और होश में आने पर वो कहने लगती है कि लियू लॉंग मुझे बचाओ अब इसके तुरन बाद वो यहाँ पर आ जाता है लेकिन बाई जिंग ने जहर वाले शराब पी लिया था जिसकी वज़े से वो अपने गॉड़ेस वाले अफ्तार में आ जाती है लियू लॉंग ये देख हैरान रह जाता है क्योंकि असल में वो कोई आम इंसान नहीं बलकि 14 जेनरेशन की गॉड़ेस है जिसे वाइट स्नेक की मदद करने के लिए कई साल पहले हैवन से निकाल दिया गया था लेकिन ये बात उसे खुद नहीं पता थी और पेट में जहर के जाने से वो अपने असली रूप में आ गई है फिर जैसे ही जहर का असर खत्म होता है वो वापस अपने पुराने रूप में आ जाती है लेकिन अब उसे कुछ भी याद नहीं रहता कि अभी वो क्या बन गई थी तब ही डीमन कहता है मुझे जिसकी तलाश है वो तुम हो ये सुनकर लियू लॉंग उसे मार देता है और फिर कहता है कि ये वो नहीं है जिसे तुम खोज रहे हो तब ही यहाँ पाइब डीमन आकर तीर से हमला करती है ये देख लियू लॉंग हमले को रोकता है लेकिन जब पाइब डीमन रियलगार एरो का इस्तिमाल करती है तो लियू लॉंग बाई जिंग को लेकर वहाँ से भाग जाता है और ऐसा लग रहा था कि रियल गार एरो उसकी कमजोरी है फिर पाइब डीमन अपने सिपाही के साथ उनके पीछे जाती है लियू लॉंग रास्ते में जियो से मिलता है वो कहता है कि तुम दोनों जाओ मैं उन लोगों को रोकता हूँ इसलिए लियू लॉंग और बाइजिंग यहां से चले जाते है जबकि पाइब डीमन जियो को पकर लेती है और उसको अपने साथ लेकर चले जाती है वो जियो से कहती है कि मैं बाइजिंग को इसलिए पकरना चाहती हूँ क्योंकि वो एटरनल सोल है और उसकी पावर इब्सॉर्फ करके मेरी चीफ ठीक हो सकती है इस पर जियू कहता है कि वो Eternal Soul नहीं है ये सुनकर Pipe Demon कहती है कि तुम Beast God हो तो क्या हुआ मैं तुम्हें फिर भी मार दूँगी तब जियू कहता है कि मैं Beast God हूँ इसलिए मुझे पता है वहीं दूसरी तरफ लियू लूँग और बाई जिंग अपने घर गए है लेकिन वहाँ सबी लड़किया मारी पड़ी हुई थी और फिर मास दुश्वें भी जखमी थी इसलिए लियू लूँग उनको ठीक करता है फिर मास दुश्वें लियू लूँग से कहती है इस पर बाई जिंग कहती है कि मुझे माफ कर दीजिए क्योंकि मैं उसके साथ अग्रीमेंट कैंसल नहीं करवा पाई तब मास्टर कहती है कि मैं पहले से ही जानती थी कि तुम नहीं कर पाऊगी क्योंकि उसने तुम्हारे साथ agreement इसलिए sign किया क्योंकि तुम immortal soul हो और तुम्हारे अंदर powers है बाई जिंग अब जंकल जाती है और रोते हुए गड़ा खोद रही होती है तभी लिू लॉंग वहां आता है वो उससे कहती है कि तुम्हें मेरी जरूरत इसलिए थी क्योंकि मैं eternal soul हूँ जिस पर लियू लॉंग कहता है कि हाँ ये सच है क्योंकि तुम्हारी eternal soul से मेरी training को advance करने में मदद मिलती है इस बात को सुनकर बाई जिंग उस पर खंजर से हमना करती है लेकिन वो उसे रोक लेता है और कहता है कि शांत हो जाओ क्योंकि तुम्हारे लिए मेरा कोई गलत feeling नहीं है इसलिए demon चाहे कि अच्छे हो या बुरे इंसान हमेशा ही demon से ड़ते है फिर भी अगर तुम्हें लगता है कि मैं गलत हूँ तो मुझे तुम मार दो ये सुनकर बाई जिंग उसे fake कर मारती है लेकिन खंजर लियू लॉंग को नहीं बलकि पेड को लगता है बाई जिंग का दिल अब पिगल गया था और वो रोते हुए कहती है कि प्लीज agreement कैंसल कर दो क्योंकि हम दोनों आप से अपनी अपनी लाइफ जियेंगे उसकी ये बात सुनते ही लियू लॉंग उस agreement को जला देता है फिर हम देखते हैं कि अंधेरी रात में लिन कुंडाई बाई जिंग को बेहोश करके अपने साथ पाइब डीमन के पास ले जाती है इस वक्त लियू लॉंग भी ये सब देख रहा था लेकिन उसको बचाने के लिए वो कुछ भी नहीं करता इधर पाइब डीमन अब उसके अंदर से पावर्स को निकालना चाता है लेकिन तभी लियू लॉंग उसे धका देकर दूर कर देता है इसके बाद वो लिन कुंडाई से के पावर्स को इब्सॉर्फ कर लेती है और यहां से भाग जाती है बाई जिंग कहती है कि मैंने तुम्हे तो जाने के लिए कहा था लेकिन फिर भी तुम क्यूँ आई हो तब लियू लॉंग कहता है कि मैं तुमारा नौकर नहीं हूँ जो तुम्हारे बोलने से चला जाओंगा इसके बाद बाई जिंग जियूक को खोजने लगती है जो कि तालाब के किनारे पड़ा हुआ था वहाँ पाइप डीमन के लोग उन पर हमला करते हैं जिसके बाद लियू लॉंग उनको मारने में बिजी हो जाता है और इसी बीच पाइप डीमन बाई जिंग पर अटैक करने की कोशिश करती है लेकिन लियू लॉंग उसे बचा लेता है और पाइप डीमन के पीछे जाता है तब है पाइप डीमन वहाँ से गायब हो जाती है और वो अपने चीफ के पास आ जाती है लेकिन वहाँ पॉशने पर वो देखती है कि सभी लोग मारे पड़े हुए है और चीफ अपने सिंगासन पर भी नहीं है वो उसे इधर उधर खोजने की कोशिश करती है और इसी बीच पाइप दीवन के अंदर से कोई उसकी पावर्स खीच रहा होता है जो कि असल में उसकी ह चीफ यिन्वा होती है और वो दिखने में बहुत खुबसूरत होती है तब ही लियो लॉंग भी यहाँ आ जाता है और उसे देखते ही हैरान हो जाता है क्योंकि असल में ये दोनों एक दूसरे को पहले से जानते हैं और दोनों एक दूसरे से प्यार भी करते थे यिन्वा लियो लॉंग से कहती है कि मैं हमेशा तुम्हें याद करती थी लेकिन वे तो कुछ साथ होते जिन्होंने मेरी आत्मा का बागे हिस्सा एक बाउन में कलेक्ट कर लिया जिसकी वज़े से मैं आज तुम से मिल पाई हूँ इसके अलावा मुझे ये भी पता है कि तुमने मुझे बचाने के लिए ही बाई जिंग के साथ एक्रीमिंट किया था इस पर लियू लॉंग कहता है कि तुम जिसे खोज रही हो वो बाई जिंग नहीं है तब ये नुवा कहती है कि वो वही लड़की है जो नवा पैलस से नीचे जमीन पर आई थी और इम्मॉटल सोल बन चुकी है इसलिए उसी की मदद से मैं दुबारा जिंदा हो पाऊंगी जिसकी वज़े से मेरे लिए तुम्हें उसे मानना होगा इस दौरान इनकी बातें जियू भी सुन लेता है और भाई जिंग को बताने के लिए जाता है तब ही ल्यू लॉंग भी उसके पीछे जाता है और दोनो अपने असली रूप पे आ जाते हैं लियू लॉॉ से और जियू अपने पंक से फाइट करता है इसके दोरान अब दोनों बराबर की ताकत रखते हैं लेकिन अभी भी कोई रिजल्ट नहीं निकल पा रहा था फिर जियू कहता है मैं बाई जिंग को किसी भी हाल में बचा कर रहूंगा लेकिन तभी बाई जिंग भी वहां आ जाती है जियू उसे लियू लॉंग की सच्चाई बताने की कोशिश करता है लेकिन बाई जिंग कहती है कि मैं किस पर भरोसा करूं और अगर तुम पर भरोसा भी करूं तो क्या तुम मेरे लिए मर सकते हो ये बात सुनकर वो हां बोलता है जिसके बाद बाई जिंग उसे खंजर मार देती है लेकिन असल में वो बाई जिंग नहीं बलकि ये नुआ उसके रूप में आई थी और वो जियू को मार देती है फिर वो लियू लॉंग से कहती है कि ये तो मर गया इसलिए अब बाई जिंग को लाना तुम्हारा काम है और क्या तुम उसे मार पाऊगे तब इस पर वो कहता है कि मुझे भरोसा करो क्योंकि मैं उसे जरूर लाऊंगा फिर हम देखते हैं कि बाई जिंग पेड़ के पास खड़ी होती है और लियू लॉंग उसके पास जाकर गरे लगाता है इसके बाद वो उसकी पीट में गोपने केले खंजर निकालता है जिसके बाद ये मुवी यहीं पर एंड हो जाती है तो आपको क्या लगता है लियू लॉंग बाई जिंग को मार पाएगा लेकिन अगर आपने पिछली वाली वीडियो मिस कर दिया हो तो लेट वाली वीडियो जरूर देख लेना और वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को आल पर भी सेट कर देना